तो दोस्तों अगर आप phonepe application यूज करते हो तो आज मैं आपको phonepe application के अंदर एक ऐसा mutual fund बताऊंगा जो आपको 46%, 45%, 50% तक का इंटरेस्ट देता है। तो भाइयों अगर आप mutual fund में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो जो आज मैं mutual fund बताने वाला हूं वो आपको 50% का इंटरेस्ट देता है। तो इसकी सभी जानकारी आपको जो है इस वीडियो में आपको देने वाला हूं कि ये जो फंड है ये किस प्रकार का है, ठीक है। तो चलिए हम अपने phonepe application को ओपन कर लेते हैं, ठीक है फ्रेंड। phonepe application ओपन करने के बाद यहाँ पर हम आ चुके हैं अपने फ़ोनपे ऐप के अंदर। अब यहाँ पर आने के बाद अब आपको क्या करना है, नीचे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा वेल्थ का, ठीक है। आपको वेल्थ वाले आइकन पर क्लिक करना है। इंश्योरेंस के बगल पे आपको देखने को मिलेगा रुपये का चिन्ह बना होगा, ठीक है। वेल्थ वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ गए आपके वो फंड जिसमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो देखो यहाँ पर वैसे इस कंपनी की तरफ से गोल्ड का जो परपेज है इसको पॉपुलर बताया गया है फ़ोनपे वालों ने, और 100 रुपये से एफडी स्टार्ट करो ये भी इन्होंने पॉपुलर बताया है, ठीक है। लेकिन दोस्तों मैं आपको जो फंड बताने वाला हूँ वो काफ़ी अलग है, ठीक है। तो फिर आपको क्या करना है दोस्तों, तो आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, एक्सप्लोर ऑल फंड पे क्लिक करना है, ठीक। इस पर जैसे आप क्लिक करोगे तो ये पहला जो फंड है हमारा ये वाला, ये भैया आपको 46% का इंटरेस्ट देगा, ठीक। तो इस फंड में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप हमारे वीडियो को कंप्लीट देखो, मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा इस फंड के रिलेटेड, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, इसी फंड पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, पहला है वन टाइम, दूसरा है मंथली SIP, ठीक। अब आपको यहाँ पर दोस्तों मैं आपको समझा दूँ, मंथली SIP का मतलब होता है मंथली मंथली पैसे इन्वेस्ट करना, ठीक है। वन टाइम का मतलब होता है एक बार इन्वेस्टमेंट कर दो और भूल जाओ, ठीक है। तो देखो यार इस फंड की थोड़ा सा टर्म्स एंड कंडीशन है, उसको समझना बहुत ज़रूरी है। देखो अगर आप यहाँ पर <clears throat> monthly basic पे सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पर मंथली बेसिक पे आपको टिक लगाना है और यहाँ पर आपको डेट चूज़ करनी है, कितनी डेट को आप इस फंड में पैसा डालोगे। तो अपने सैलरी के हिसाब से यहाँ पर जो है डेट चूज़ कर लें। उसके बाद मिनिमम यहाँ पर 1000 रुपये आपको डालने ही पड़ेंगे, 500 रुपये से काम नहीं चलेगा क्योंकि मिनिमम 1000 रुपये से आपकी एफडी स्टार्ट इसमें की जाएगी। वन टाइम की बात करें अगर तो मिनिमम 5000 रुपये आपको इन्वेस्टमेंट करने होंगे वन टाइम में, ठीक है। अब रही बात इस फंड की कैटेगरी किस प्रकार की, तो देखो भाई इस फंड में 3 साल में 46% का रिटर्न दिया है और 5 साल में 23.12% का। अगर बात करें इस फंड के हमेशा लॉन्चिंग की, तो ये भैया जब से लॉन्च हुआ तब से 11.65% का इंटरेस्ट देता ही आया है, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि 46% का रिटर्न मिलेगा तो मज़ा आ जाएगा। तो देखो यार, मैं आपको बता दूं कि mutual fund जो होते हैं वो पूरे पूरे मार्केट पे चलते हैं, ठीक है। तो ये 46% है, ये फिक्स नहीं है, हो सकता है 46 मिल जाए, ज़्यादा ही मिल जाए, हो सकता है कम भी मिले, ठीक है। तो भाई यहाँ पर जो है इनका कोई इंटरेस्ट फिक्स नहीं रहता, ठीक है। mutual fund में आदमी बहुत ही तेज़ी से ग्रो हो जाता है और बहुत ही तेज़ी से नीचे भी गिर जाता है, अपनी अपनी किस्मत की बात है, ठीक है। एक बात और बता दूं दोस्तों, अगर आप इस फंड में इन्वेस्टमेंट करोगे तो रिस्क बहुत हाई है, ठीक है। और ये फंड रेगुलर और ग्रोथ दोनों प्लान के साथ आपको मिल जाएगा। 24 नवंबर 1996 को ये फंड जो है लॉन्च हुआ था। रिस्क काफ़ी ज़्यादा है। विड्रॉ में अगर आप एक साल से पहले पैसा निकालोगे तो 1% का रिडीम चार्ज लगेगा। एक साल के बाद निकालोगे तो किसी प्रकार का यहाँ पर कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। तो देखिए यार, ऑलमोस्ट देखा जाए तो इस एप्लीकेशन में रिस्क तो ज़्यादा है इस फंड में, लेकिन आपके लिए सहूलियत है। अगर आपका जो है पैसा एक्स्ट्रा में तो आप जो है इन्वेस्टमेंट कर सकते हो और अर्निंग कमा सकते हो। जैसा कि एग्जांपल इन्होंने दिया है कि अगर आप 500 रुपये की SIP करोगे 3 साल के लिए, मतलब 3 साल के लिए, ठीक है, तो अगर आप FD में रखोगे तो 18,000 रुपये तो आपकी जो है इन्वेस्टमेंट अमाउंट हो गया। उस पर आपको ये 1946 रुपये जो है मिलेंगे वापसी में, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप इस फंड में रखते हो तो 18,000 तो आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट हो गया, आपको रिटर्न मिलेगा 34,087 रुपया 46% के हिसाब से। और यहाँ पर आपको 5.15% के हिसाब से। ऑलमोस्ट देखा जाए तो FD से काफ़ी बेस्ट है ये फंड, लेकिन रिस्क ज़्यादा है, ठीक है। तो भैया सोच समझ करके इन्वेस्टमेंट करना, वही अमाउंट इन्वेस्टमेंट करना जिसमें आपको दुख ना हो, ठीक है। तो मिलेंगे गाइस अदर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।